Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. NTPC एवं group d इसका फॉर्म कब निकला था आप सभी अच्छे से जानते हैं। जब 2019 में लोकसभा के चुनाव थे तो एक बम्पर वैकेंसी निकालकर युवाओं को खुश कर दिया गया था कि ये देखिए हम आपके लिए रेलवे में इतनी बम्पर वैकेंसी लेकर आए हैं और आप, आपको क्या करना है अब आप सभी अच्छे से जानते हैं। उसके बाद इसका एग्ज़ाम कब होगा, इसकी प्रोसेस तब से चल रही थी कि टेंडर अब निकलेगा, अब निकलेगा, और ऐसे करते करते एक डेढ़ साल निकल गया। और जब बच्चे हताश हो गए कि पता नहीं ये एग्ज़ाम कब होगा, जो हमारे मंत्री जी हैं वो भी नहीं बता रहे हैं, मोदी जी तो कुछ बता ही नहीं रहे थे। इसके बाद काफ़ी शिक्षकों ने मिलकर एक ट्विटर अभियान चलाया और बच्चों ने पूरा सहयोग दिया, जिसके बाद मंत्री जी को सामने आकर बोलना पड़ा कि हाँ, हम ये एग्ज़ाम 15 दिसंबर से करवाने वाले हैं। अरे भाई साहब, तो पहले ही बता देते कि हम ये एग्ज़ाम 15 दिसंबर से करवाने वाले हैं, इतना परेशान करने की क्या ज़रूरत थी। लेकिन अब बच्चों के मन में एक और संदेह है कि एनटीपीसी का एग्ज़ाम तो हो रहा है, लेकिन ग्रुप सी और डी, जो group d का फॉर्म था, इसका भी तो हमने फॉर्म फिल किया था, इसका पैसा भी तो हमने आपको 500 रुपये दिया था, तो इसका एग्ज़ाम कब करवाएंगे? क्या इसके लिए फिर से ट्विटर अभियान चलाना पड़ेगा, तब आप बताएंगे? तो मंत्री जी की तरफ से ऐसा कुछ नहीं आया कि हाँ हम एग्ज़ाम करवाने जा रहे हैं, लेकिन सूचना मिली है कि ये एग्ज़ाम एनटीपीसी के बाद ही कंडक्ट होगा। बहुत से बच्चे और बहुत सी न्यूज़ निकल कर आ रही थी कि group d का जो एग्ज़ाम है वो एनटीपीसी के साथ ही होने वाला है, तो ऐसा कुछ नहीं है, साथ में नहीं होने वाला है। पहले एनटीपीसी का एग्ज़ाम होगा, उसके बाद group d का एग्ज़ाम होगा, क्योंकि एनटीपीसी के एग्ज़ाम की जो प्रोसेस थी, टेंडर वगैरह, प्री बिड, ये सारी चीज़ें, फाइनेंशियल बिड, सारी चीज़ें हो चुकी हैं और group d का अभी ये सारी चीज़ें पब्लिश की गई हैं, तो अभी इसमें टाइम लगेगा। तो जो भी बच्चे ये सोच रहे हैं कि group d का एग्ज़ाम पहले होगा या एनटीपीसी का एग्ज़ाम पहले होगा, तो पहले एनटीपीसी का ही एग्ज़ाम होगा। और वैसे लगभग सिलेबस तो सेम ही है, आप अपनी पढ़ाई करते रहिए और इन सब बातों में क्या रखा है, आप अपनी पढ़ाई पे फोकस करिए। जैसे ही एनटीपीसी का एग्ज़ाम ख़त्म होगा उसके कुछ दिन बाद ही आपको Group d का एग्ज़ाम देखने को मिल जाएगा। सो थैंक यू, यही थी इन्फॉर्मेशन। और ये इन्फॉर्मेशन ऐसा नहीं है कि मनगढ़ंत बातें बना के आपको बता दी गई है। ऑफिशियल साइट से, आरआरबी की जो ऑफिशियल साइट है वहाँ से पता की गई है, आप भी जाकर देख सकते हैं जो प्रोसेस चल रही है। सो थैंक यू, मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सरकारी नौकरी से संबंधित सभी अपडेट समय-समय पर मिलती रहती हैं। Thank you.